दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे, सेफ होंगे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Subhash Chandra Bose एंड महात्मा गांधी के बीच में जो आइडियोलॉजी थे, जो आइडियोलॉजिकल जो डिफरेंसेस थे, उसके ऊपर बात करेंगे। तो चलिए चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल क्वेश्चन क्लिक कीजिए। Thank you so much दोस्तों। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स बिगिन। दोस्तों, महात्मा गांधी एंड Subhash Chandra Bose जी के बीच में बहुत सारे आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस थे। तो सबसे पहले जो डिफरेंस था वो ये था कि नॉन वायलेंस वर्सेस मिलिटेंट। दोस्तों, जो गांधी जी थे वो बिल्कुल अहिंसा में विश्वास करते थे, सत्याग्रह में विश्वास करते थे, वो नॉन वायलेंस में विश्वास करते थे। लेकिन Subhash Chandra Bose जी का कहीं तक ये मानना था कि जो कभी-कभी हमें वायलेंट रेसिस्टेंस, वायलेंट वे इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि ये जो ब्रिटिश रूल था तब के टाइम पे बहुत ही क्रूशियल रूल था, तो इसको हटाने के लिए हमें वायलेंट वे कभी-कभी इस्तेमाल करना अगर होगा तो हमें करना पड़ेगा। दूसरा तो बात करें कि गवर्नमेंट के ऊपर इन महात्मा गांधी एंड Subhash Chandra Bose का क्या व्यू पॉइंट था। तो जो बोस थे, जो Subhash Chandra Bose थे, वो ये मानते कि पहले पहले ये मानते थे कि जो, जो डेमोक्रेसी है वो किसी भी देश के लिए बहुत ही सही है, लेकिन बाद में जाकर उनका जो व्यू पॉइंट है वो थोड़ा बदला था और उन्होंने सोशलिज्म एंड फासिज्म के जो मिक्सचर को एक देश के लिए, देश के डेवलपमेंट के लिए सही उन्होंने बताया था। उन्होंने ये कहा था कि कुछ कुछ सर्कमस्टेंसेस में जो अथॉरिटियन रूल होना चाहिए, सेंट्रलाइज गवर्नमेंट होना चाहिए, और वो ये मानते थे कि जो सेंट्रलाइज गवर्नमेंट होता है, जो सोशलिज्म होता है, उसमें जो पावर है वो गवर्नमेंट के पास होता है, और अगर गवर्नमेंट के पास पूरा पावर होगा तो सोसाइटी में इक्वलिटी मेंटेन रहेगा। दूसरी तरफ जो गांधी, गांधी जी थे वो ये मानते थे कि हमारे देश में सबसे पहले जो विलेज है उसका डेवलपमेंट होना चाहिए, जो ग्राम राज्य है, जो विलेज, जितने भी विलेज है उनका डेवलपमेंट होना चाहिए, और विलेज में पंचायत रूल होना चाहिए, विलेज का, विलेज में सेल्फ सफिश-, जो सफिशिएंट रूल होना चाहिए। और वो ये मानते थे कि self government through individual and community building में होना चाहिए। वो पार्टी सिस्टम के अगेंस्ट थे, कहीं ना कहीं अगेंस्ट थे, और वो ये मानते थे, और वो हमेशा डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर के बारे में बात करते थे, ना ही कि सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर। दूसरा अगर हम बात करें दोस्तों कि इकोनॉमी में इन दोनों का क्या क्या आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस था, तो जो गांधी जी थे वो ये मानते थे कि जो डिसेंट्रलाइजेशन इकोनॉमी की वो बात करते थे, वो कैपिटलिज्म के विरुद्ध थे, वेस्टर्न सोशलिज्म के विरुद्ध थे, और वो ये मानते थे कि हमारे देश में ज़्यादातर जो रूरल इकोनॉमी है वो डेवलप होना चाहिए। और दूसरा का अगर हम बात करें कि जो Subhash Chandra Bose थे वो ये मानते थे कि हमारे देश में इंडस्ट्रियलाइजेशन होना चाहिए, मॉडर्निज्म होना चाहिए, और इंडस्ट्री के द्वारा हमारे देश की इकोनॉमी को ज़्यादा डेवलपमेंट होगा और इससे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट भी होगा, और हमारा देश के जो लोग हैं उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो भी बढ़ेगा।
उसके बाद तो अगर हम बात करें कि रिलीजन के ऊपर उन दोनों का क्या फेथ था, क्या क्या आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस थे, तो जो गांधी जी थे वो गॉड पे विश्वास करते थे, वो ये मानते थे और वो सभी धर्मों को रेस्पेक्ट देते थे। और Subhash Chandra Bose जो थे वो उपनिषद जो टीचिंग है उस पर ज़्यादा विश्वास करते थे, भगवत गीता पे ज़्यादा विश्वास करते थे और वो विवेकानंद जी से भी बहुत इंस्पायर थे। और वो भी जो हिंदू स्क्रिप्चर्स है, जो हिंदू फेस्टिवल है, जो हिंदू धर्म है, उनको ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते थे। और ऐसी बात नहीं है, जो Subhash Chandra Bose है वो सभी रिलीजन को, सभी धर्मों को इक्वल रेस्पेक्ट देते थे। उसके बाद तो अगर हम बात करें कि उन दोनों के बीच में, Subhash Chandra Bose और महात्मा गांधी जी के बीच में एजुकेशन को लेकर क्या क्या आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस थे, तो जो गांधी जी थे वो ये वो इंग्लिश जो एजुकेशन से उस उससे ज़्यादा वो ये चाहते थे कि इंडिया में वर्नाकुलर जो लैंग्वेज है उससे उस उस लैंग्वेज में एजुकेशन होना चाहिए और वो फ्री एजुकेशन और कंपलसरी एजुकेशन सबके लिए बहुत ही वो सपोर्ट करते थे। उनका ये मानना है कि जो एजुकेशन है वो सिर्फ करियर और सोशल स्टेटस को स्टेटस स्टेटस मिलने के लिए नहीं होना चाहिए। एजुकेशन हमेशा हमें जो नॉलेज विजडम को अटेंड करने के लिए भी होना चाहिए। वो ये चाहते कि जो हिंदू जो स्क्रिप्चर्स है वो एजुकेशन का एक पार्ट हो और एजुकेशन हमेशा डिसिप्लिन और सेल्फ रेस्ट्रेंट को से भी होना चाहिए। वो हमेशा वो वोकेशनल जो एजुकेशन है उस पर ज़्यादा, उसके डेवलपमेंट पर ज़्यादा फोकस करते थे और वो ये चाहते थे कि हमारे देश में जितने भी विलेज है, विलेज में एजुकेशन सिस्टम ज़्यादा अच्छा हो। Subhash Chandra Bose जो थे वो ये चाहते थे कि हमारे देश में ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा साइंटिफिक फील्ड में और टेक्निकल फील्ड में ज़्यादा एजुकेशनल जो डेवलपमेंट होना चाहिए और इंडस्ट्रियलाइजेशन होना चाहिए। सभी जो स्टूडेंट्स हैं उनको इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर नॉलेज एजुकेशन देना चाहिए ताकि हमारा देश ज़्यादा तरक्की कर सके। वुमेन की दोस्तों अगर हम बात करें कि वुमेन के ऊपर उन दोनों का क्या आइडियोलॉजिकल आइडियोलॉजी था, तो दोनों ये चाहते थे कि जो इंडियन वुमेन है वो बाहर निकले, डोमेस्टिक वर्क के साथ साथ बाहर वो निकले, मॉडर्न हो और वुमेन का डेवलपमेंट हो हमारे इंडिया में। तो ये दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जहाँ पर हमने बात किया है महात्मा गांधी एंड Subhash Chandra Bose जी की आइडियोलॉजी के ऊपर। तो thank you so much दोस्तों, आज के लिए इतने। गुड बाय, चलिए स्वस्थ रहिए।